हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सेवन का chapter number eleven perimeter and area की एक्सरसाइज 11.3 जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा find the circumferences of the circles with the following radius. हमें यहाँ पे क्या करना है, क्या फाइंड करना है, सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल। सर्कमफ्रेंस क्या होता है, आपने क्लास सिक्स में भी किया होगा। जो हमारा सर्कल होता है उसकी जो बाउंड्री होती है उसको हम बोलते हैं सर्कमफ्रेंस, ठीक है। यानी कि उसका हम कह सकते हैं पैरामीटर। जैसे कि हम स्क्वायर का और रेक्टेंगल का, पैरेललोग्राम का हम पैरामीटर निकालते हैं ना, तो ऐसी जब हमें सर्कल का पैरामीटर निकालना होता है तो हम उसको सर्कमफ्रेंस कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमें जो पाई की वैल्यू लेनी है, यानी कि जो हम सर्कल का सर्कमफ्रेंस निकालेंगे उसका एक फॉर्मूला होता है जिसके अंदर पाई आता है और उसकी वैल्यू हमें ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लेनी है और हम यहाँ पर जो है सभी सर्कल्स का सर्कमफ्रेंस निकालेंगे। ये हमें क्या दे रखा है, ये हमें दे रखा है रेडियस। अब रेडियस क्या होता है, सर्कल जब आप बनाते हैं, जब आपने देखा होगा, जैसे कि मैं यहाँ पे एक सर्कल बना रही हूँ, ठीक है, ये मैंने सर्कल बनाया, ये हो गया हमारा सर्कल। अब जो इसकी बाउंड्री होती है इसको हम बोलते हैं सर्कमफ्रेंस, यानी कि हमें इस सर्कल का पूरा का पूरा जो बाउंड्री है वो निकालनी है। इसका जो रेडियस है वो हमें दे रखा है 14 सेंटीमीटर, यानी कि जो सेंटर से लेके सर्कल पर टच होता है उसको हम रेडियस बोलते हैं। यहाँ पे हमें दे रखा है वो 14 सेंटीमीटर। ऐसे सबका अलग अलग दे रखा है हमें यहाँ पे। तो जब तक हमारे पास रेडियस नहीं होता ना, हम सर्कमफ्रेंस नहीं फाइंड कर सकते, इसलिए उन्होंने हमें यहाँ पर रेडियस दिया है। तो अब हम इसका जो है सर्कमफ्रेंस देखते हैं। देखो यहाँ पे फर्स्ट हमारा 14 सेंटीमीटर, रेडियस हमारा 14 सेंटीमीटर दे रखा, तो हम यहाँ पे सिर्फ 14 सेंटीमीटर लिखा है, लेकिन यहाँ पर आप, आपको क्या लिखना है, रेडियस 14 सेंटीमीटर। अब हम सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल निकालेंगे तो उसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर, ठीक है, ये याद रखना है आपने, टू पाई आर. टू की जगह टू, पाई की वैल्यू उन्होंने हमें ट्वेंटी टू अपॉन सेवन रखने के लिए बोली और आर हमारा है फोर्टीन, तो ये कट जाएगा, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, ट्वेंटी टू को टू से करेंगे मल्टीप्लाई, फोर्टी फोर आएगा, फोर्टी फोर को टू से करेंगे तो एटी एट सेंटीमीटर हमारा यहाँ पे इसका सर्कमफ्रेंस आएगा। सेकंड में ट्वेंटी एट दे रखा है, circumference of circle two pi r, यहाँ पे भी टू, पाई की वैल्यू आर हमें ट्वेंटी एट दे रखा है, सेवन वन जा सेवन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। अब हम तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो वन सेवेंटी सिक्स मिलीमीटर आएगा, क्योंकि यहाँ पे हमें रेडियस मिलीमीटर में दे रखा है तो ये भी हमारा सर्कमफ्रेंस भी मिलीमीटर में जो है वो आएगा। इसका सी देखो, यहाँ पे हमें रेडियस दे रखा है 21 सेंटीमीटर, यहाँ पे भी हम टू पाई आर का फॉर्मूला लगाएंगे, टू की जगह टू, पाई की जगह पाई, आर की जगह हमारा आ जाएगा ट्वेंटी वन, सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी फोर, फोर्टी फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे वन थर्टी टू सेंटीमीटर इसका जो है हमारा सर्कमफ्रेंस आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू में भी हमें क्या करना है, यहाँ पे अब हमें जो है ना एरिया फाइंड करने के लिए बोला गया है। पहले हमें क्या फाइंड करने के लिए बोला गया था, सर्कमफ्रेंस सर्कल का। अब हमें सर्कल का एरिया फाइंड करना है, ठीक है।
एरिया फाइंड करने के लिए देखो रेडियस होना जो है वो हमारा यहाँ पे जरूरी है और उन्होंने हमें दे रखा है फोर्टीन मिलीमीटर। यहाँ पे भी हमें पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन सेवन ही लेनी है। एरिया ऑफ द सर्कल का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर. सर्कमफ्रेंस का क्या फॉर्मूला होता है? Two pi r. Area of circle का क्या फॉर्मूला होता है? पाई आर स्क्वायर. ये दोनों आपको याद रखनी है, इनमें आपने कंफ्यूज नहीं होना। ऐसा ना हो कि एरिया में आप सर्कमफ्रेंस का फॉर्मूला लगा दो, सर्कमफ्रेंस में आप एरिया का फॉर्मूला लगा दो, ठीक है। तो सर्कमफ्रेंस का फॉर्मूला होता है टू पाई आर और एरिया का होता है पाई आर स्क्वायर. तो पाई की जगह पाई, आर हमारा फोर्टीन है, स्क्वायर है तो हमें दो बार लिखना है, टू टाइम लिखना है। सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, ट्वेंटी टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी फोर, फोर्टी फोर को फोर्टीन से किया तो six hundred sixteen millimetre square जो है इसका एरिया आ गया। यहाँ पे अब हमें डायमीटर दे रखा है, ठीक है। डायमीटर क्या होता है मैं आपको बता देती हूँ, वैसे तो आपको पता ही होगा। जैसे कि हमारा ये सर्कल है, सर्कल का जो सेंटर से हमारा रेडियस जाता है इसको हम रेडियस बोलते हैं, लेकिन जब ये हमारा दोनों साइड से टच हो जाता है, यानी कि दोनों, तो ये पूरा का पूरा हमारा क्या बन जाता है, डायामीटर बन जाता है। और हाफ क्या होता है, यहाँ से लेके यहाँ तक या फिर यहाँ से लेके यहाँ तक रेडियस, यानी कि पूरा तो हमारा डायामीटर होता है, लेकिन अगर हम हाफ की बात करें तो वो हमारा रेडियस होता है। यानी कि जो डायामीटर का हाफ होता है वो रेडियस होता है और जो रेडियस का डबल होता है वो डायामीटर होता है। तो यहाँ पे इन्होंने हमें डायामीटर दे रखा है तो इसका हाफ हम कर लेंगे, हमारा रेडियस आ जाएगा। ट्वेंटी नाइन अपॉइंट टू करेंगे तो अभी हम इसको कट नहीं कर सकते ना, तो इसको हम ट्वेंटी नाइन अपॉइंट टू ही रखेंगे रेडियस की जगह पर। तो पाई की जगह पाई आर स्क्वायर, यानी कि जो रेडियस है वो भी हमारा ये आ गया, तो इसको हम दो बार लिखेंगे, forty nine upon two, forty nine upon two, seven one जा सेवन, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, इन दोनों को हम कट कर देंगे, टू वन जा टू, टू वन जा टू, ये टू से कट हो जाएगा। इलेवन को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर उसको फोर्टी नाइन से इस टाइप से हम लिख लेंगे और टू, क्योंकि अब हमारा कट नहीं सकता, इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे और टू से डिवाइड दे देंगे, तो one eight eight six point five metre square जो है वो इसका हमारा एरिया आ जाएगा। अब हम देखेंगे रेडियस। रेडियस यहाँ पे हमें दे रखा है फाइव सेंटीमीटर, वही पाई आर स्क्वायर का फॉर्मूला लगा लेंगे, पाई की जगह पाई, आर है फाइव इंटू फाइव। अब यहाँ पे इन तीनों को हमने मल्टीप्लाई कर दिया और सेवन से हम कर देंगे इसको डिवाइड, ठीक है। अब आप इसको डिवाइड करके आप उसको पॉइंट में भी लिख सकते हो, नहीं तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। अगर डिवाइड नहीं करोगे तो आप ऐसे लिखोगे, नहीं तो आप डिवाइड कर दोगे इसको। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, अब आपको देखो क्वेश्चन नंबर वन में उन्होंने आपको ये बता दिया कि सर्कमफ्रेंस निकालने का क्या फॉर्मूला है। क्वेश्चन नंबर टू में उन्होंने आपको ये बता दिया कि एरिया निकालने का क्या, क्या फॉर्मूला है और किस तरीके से दोनों चीजें निकलती हैं। अब जो आगे के सभी क्वेश्चंस हैं हमारे, वो हमारे एरिया या सर्कमफ्रेंस के ऊपर ही हैं, फॉर्मूले आपको पता चल चुके हैं। अब उसी के थ्रू जो है हमें सारे के सारे एक्सरसाइज अब हम ये करेंगे। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, if the circumference of circular sheet is 154 metre, find its radius, also find the Area of the sheet. अब यहाँ पे इन्होंने हमें सर्कल का क्या दे रखा है, सरकमफ्रेंस दे रखा है पहले से ही, ठीक है। हमें उसका क्या निकालना है, रेडियस निकालना है। तो जब रेडियस निकल आएगा तो फिर उस सर्कल, सर्कुलर शीट का हमें एरिया भी फाइंड करना है, यानी कि हमें रेडियस भी फाइंड करना है और उस सर्कुलर शीट का एरिया भी फाइंड करना है, ठीक है। मैंने आपको 11.1 और 11.2 में भी समझाया था कि जो, जो भी चीज हमें दे रखी हो, जैसे कि हमें इसके अंदर सरकमफ्रेंस दे रखा है, तो इसी को सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला लगा के ही हम रेडियस निकालेंगे और उसके बाद एरिया। तो हमने सर्कल, अ, सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल हमारा है 154 मीटर, इसका फॉर्मूला यहाँ लिख दिया, इक्वल हो गया हमारा 154, 2 की जगह 2, पाई है 22/7, रेडियस हमें नहीं पता, हमें फाइंड करना है। तो 154 आ गया, ये हमारा इधर चला जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, सेवन अपॉन ट्वेंटी टू हो जाएगा, 2 हमारा नीचे आ जाएगा, ये हमारा 2 से कट हो जाएगा, कट होने के बाद आ जाएगा हमारा 49 अपॉन में 2। दोनों को डिवाइड कर देंगे तो 24.5 मीटर जो है वो हमारा रेडियस निकल आया। अब हमारा रेडियस निकल आया तो हम एरिया ऑफ सर्कल का फॉर्मूला लगा के हम इसका एरिया निकाल लेंगे। तो यहाँ पे पाई की जगह pi R square 49 upon two, forty nine upon two, क्योंकि आर हमारा क्या आया है 24.5। आप चाहे इसको ये भी लिख सकते हो या फिर आप इससे भी निकाल सकते हो, दोनों से आप निकाल सकते हो। अगर आप इतना ये यहाँ से करना चाहो तो यहाँ से भी कर सकते हो, अगर आप इससे करोगे तो यहाँ पे लिखोगे तो यहाँ से डेसिमल हटा के 10 बनाना पड़ेगा इसको, यहाँ पे आपको दोनों तरीके से है। तो हम यही लिख दिया हमने यहाँ पर, और जो कर सकता है 2 से 7 से जो भी कर सकता है उसको काट के मल्टीप्लाई कर दिया, और मल्टीप्लाई करने के बाद डिवाइड कर दिया, तो हमारा आ गया area of the circle. Radius भी हमने निकाल लिया और एरिया ऑफ द सर्कल भी हमने इसमें फाइंड कर लिया। क्वेश्चन नंबर 4 देखो, A gardener wants to fence a circular garden of diameter 21 meter. अब क्या है, गार्डन है, तो गार्डन कैसा है, गोल है, सर्कुलर है। तो जो गार्डनर है, जो माली है, वो चाहता है इसके चारों तरफ जो है एक बाड़ा लगाया जाए और उसका जो डायमीटर है वो है 21 मीटर, ठीक है। किसका डायमीटर है, गार्डन का जो डायमीटर है वो 21 मीटर है। तो अब बताओ, find the length of the rope we need to purchase if he make two round of fence, two rounds of fence. अब वो हमें इसमें ये बताना है कि कितनी रस्सी लगेगी अगर वो, देखो ये सर्कल है, ये सर्कुलर गार्डन है, अब इसकी तरफ एक बाड़ा लगाना चाहता है, फेंस लगाना चाहता है, तो वो दो चक्कर लगाना चाहता है, एक चक्कर पे तो ये हो गया, फिर दूसरा एक और चक्कर जो है ऊपर वो लगाना चाहता है, इसके दो बार वो जो लगाना चाहता है फेंस, ठीक है। तो बताना है कितनी रस्सी लगेगी दो बार इसको घुमाने पे, एक तो ये बताना है। Also find the cost of the rope if it's cost rupees four per metre, बताना है कितने की रस्सी लगेगी, कॉस्ट भी बताना है उसकी। अगर एक मीटर फोर रुपीज की है तो कितने की कॉस्ट आएगी उसकी। तो सबसे सिंपल है कि हमें जो ये जो सर्कल और गार्डन है ना, हमें इसका निकालना है सरकमफ्रेंस।
सरकमफ्रेंस आ जाएगा तो हमें पता चल जाएगा कितनी रस्सी लगेगी, उसको टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्यों? क्योंकि उसने दो बार रस्सी को घुमाया है, ठीक है। और जब हमारे पास आ, हमारे पास जब इसका पूरा दो बार रस्सी घुमाने के बाद हमें पता चल जाएगा कितनी रस्सी है, तो फिर हम उसको फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे कॉस्ट निकालने के लिए। अब यहाँ से देखो, हमें इन्होंने दे रखा है डायमीटर और हमें सरकमफ्रेंस निकालने के लिए चाहिए होता है रेडियस। तो डायमीटर का जो हाफ होता है वो होता है रेडियस। तो ट्वेंटी वन अपॉइंट टू जो यहाँ पर हम इसको रेडियस मानेंगे क्योंकि हमारे कट नहीं सकता। Circumference of circular garden two pi r का फॉर्मूला लगाएँगे क्योंकि सरकमफ्रेंस का टू पाई का फॉर्मूला होता है। टू की जगह टू, पाई की जगह पार, आर है हमारा ट्वेंटी वन अपॉन में टू, क्योंकि यही हमने यहाँ पे निकाला है। सेवन से कट कर देंगे, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्सटी सिक्स मीटर हमारा ये यहाँ पे आ गया। ये क्या आया? ये हमारा सरकमफ्रेंस आया, ठीक है, ये हमारा सरकमफ्रेंस आया है। अब हमारी जो हम रस्सी की लेंथ निकालेंगे, क्योंकि उसने क्या करा है, रस्सी को दो बार घुमाया है। अगर उसने रस्सी को वन टाइम ही घुमाया होता, सिर्फ एक ही बार, तो हम समझ जाते कि जो रस्सी है वो हमारी 66 मीटर है, ठीक है, क्योंकि जो भी हमारे सर्कल का सरकमफ्रेंस निकलेगा उतनी ही तो रस्सी लगेगी ना, लेकिन उसने रस्सी को दो बार घुमा दिया, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, 66 को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। Length of the rope for two rounds, तो 132 मीटर जो है उसमें रस्सी लगी है ना, वन राउंड में तो 66 ही लगती, अब टू उसमें डबल हो गई, 132 मीटर जो है उसमें रोप लगी। तो जो पर मीटर रोप थी वो रुपीज फोर की है, तो 132 मीटर जो रोप हो जाएगी वो four into one thirty two metre हो जाएगी, जो कि है हमारी rupees five hundred twenty eight rupees, ठीक है। फाइव ट्वेंटी एट रुपीज जो है इसमें रोप की हमारी कॉस्ट आ गई। ये हो गया हमारा question number four. Question number five देखो, from a circular sheet of radius four centimetre a circular of radius three centimetre. यहाँ पे क्या लिखा है, एक जो सर्कुलर शीट है, from a circular sheet of radius, उसका रेडियस कितना है, फोर सेंटीमीटर, और circular a circle radius three centimetre is removed, find the area of remaining sheet. अब आप इस क्वेश्चन को समझो, देखो क्या है लिखा है इसमें कि एक सर्कुलर शीट है, ठीक है, हम यहाँ पे एक सर्कुलर शीट बनाते हैं। ये हमारी एक हो गई सर्कुलर शीट, इसका जो रेडियस है ना वो है हमारा फोर सेंटीमीटर, जैसे कि इन्होंने हमें दे रखा है। अब इसके अंदर एक सर्कल हो रहा है, a circle of radius three centimetre. अब इसके अंदर एक और सर्कल है जिसका जो रेडियस है यहाँ से लेके यहाँ तक वो कितना है, थ्री सेंटीमीटर है। Is remove, is remove मतलब हमें जो है ये वाला सर्कल हटा के जो इधर वाला जो आप एरिया देख रहे हैं ना, ये हमें जो है वो फाइंड करना है इसका, ये वाला, ठीक है। तो हमें क्या करना है, find the area of remaining sheet. अगर हम इसको हटा दें तो ये जो रिमेनिंग शीट बच जाएगी इसका हमें एरिया फाइंड करना है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जो है इसके अंदर इसका भी एरिया फाइंड करना पड़ेगा और इसका भी एरिया फाइंड करना पड़ेगा। जब हम दोनों के एरिया फाइंड कर लेंगे और माइनस करेंगे तो हमारा जो रिमेनिंग शीट है ना इसका एरिया आ जाएगा। देखो कैसे करेंगे इसको हम, यहाँ पे हम लिखेंगे radius of circular sheet फोर सेंटीमीटर, इसके लिए हम बड़ा वाला आर लिखेंगे कैपिटल, और रेडियस is remove circle, इसके लिए हम स्मॉल are लिखेंगे three centimetre. Area of remaining sheet निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, area of circular sheet minus करेंगे एरिया ऑफ रिमूव्ड सर्कल। दोनों का फॉर्मूला पाई आर स्क्वायर है, यहाँ पे पाई आर स्क्वायर। अब देखो यहाँ पर हमारा पाई आर स्क्वायर है माइनस पाई आर स्क्वायर, इसमें हमें क्या करना है, दोनों के जो पाई है वो हमारा बाहर कॉमन आ जाएगा, यहाँ पे R square minus R square आ गया। पाई की जगह पे हमें 3.14 लेना है, जैसे कि उन्होंने हमें क्वेश्चन में ही बोला है। यहाँ पे हमने 3.14 ले लिया। यहाँ पे हमारा जो कैपिटल आर था वो 4 था, 4 स्क्वायर माइनस जो स्मॉल are था वो 3 था, 3 स्क्वायर। फोर फोर जो सिक्सटीन, थ्री थ्री जो नाइन, दोनों को माइनस कर देंगे 7 आ जाएगा। अब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा जो है वो रिमेनिंग शीट जो थी उसका एरिया निकल आया 21.98 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, ये हो गया हमारा question number 5। Question number 6 में है, Saima wants to put a lace on the edge of a circular table cover of diagram diameter 1.5 metre. Find the length of the lace required and also find it cost if 1 metre of the lace cost rupees five fifteen. यहाँ पे भी, भी जो पाई की वैल्यू लेनी है 3.14 ले लिया। अब हमारा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये है कि जो साइमा है वो क्या चाहती है कि उसका जो गोल टेबल है उस गोल टेबल के ऊपर जो है वो चारों तरफ क्या लगाना चाहती है, जो उसका ऊपर का कवर है ना टेबल का, उस टेबल के कवर के ऊपर वो लेस लगाना चाहती है। ठीक है, वो लेस जो है कितनी उसको रिक्वायर्ड है, कितनी लेस उसको चाहिए उस कवर के ऊपर लगाने के लिए, और साथ में हमें उसकी कॉस्ट भी फाइंड करनी है। इन्होंने हमें बताया कि जो टेबल है ना, वो जो टेबल का जो डायामीटर है वो है 1.5 मीटर। हमें जब डायामीटर दे रखा होता है तो हमें रेडियस जो है वो फाइंड करना पड़ता है, क्योंकि जब तक रेडियस नहीं आ जाता तब तक जो है हम सरकमफ्रेंस ऑफ जो है टेबल का नहीं निकाल पाएँगे। तो यहाँ पे हमारा डायमीटर आ गया 1.5 मीटर, रेडियस हम लिख देंगे 1.5 अपॉन में 2 क्योंकि उसका वो हाफ होता है। लेंथ ऑफ लेस रिक्वायर्ड के लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, टेबल का जो सरकमफ्रेंस है वो ही हमें निकालना पड़ेगा। 2 पाई आर लिखेंगे हम सरकमफ्रेंस निकालने के लिए, 2 की जगह 2 पाई की वैल्यू उन्होंने हमें ये रखने के लिए बोली है क्वेश्चन में, और आर हमारा 1.5 अपॉन में 2, 2 से 2 हमारा कट जाएगा, ये दोनों हमारे मल्टीप्लाई हो जाएँगे, मल्टीप्लाई होने के बाद आ जाएगा 4.71 मीटर जो है उसको लेस की रिक्वायरमेंट है। अब पर मीटर जो है, एक मीटर जो है वो 15 रुपीज की है, तो 4.71 मीटर कितने की होगी, इन दोनों को हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो 70.65 जो है वो उसकी, अ, लेस की जो है वो कॉस्ट होगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 हो गया ये। अब हम देखते हैं question number 7। Question number 7 है find the perimeter of the adjoining figure which is semi circular including a diameter.
यहाँ पर हमें जो है क्या फाइंड करना है, एक पैरामीटर जो हमें इसका फाइंड करना है, ये सेमी सर्कल है, देखो पूरा कंप्लीट नहीं है, ये हमारा हाफ है। इस सेमी सर्कल का हमें पैरामीटर जो है वो फाइंड करना है। और इसके अंदर देखो डायमीटर हमें दे रखा है टेन सेंटीमीटर, तो टेन सेंटीमीटर डायमीटर हो गया, रेडियस टेन अपॉन में टू यानी कि फाइव हो जाएगा, कट जाएगा टू से, ये रेडियस आ गया हमारा फाइव सेंटीमीटर। अब पैरामीटर ऑफ फिगर, इस फिगर का पैरामीटर निकालने के लिए हमें circumference of semi circle plus diameter, यानी कि हमें इस आधे का तो सरकमफ्रेंस निकालना है, साथ में जो हमें डायमीटर दे रखा है इसको हम प्लस करेंगे, तभी तो इस पूरी फिगर का हमारा जो है पैरामीटर निकलेगा। तो सरकमफ्रेंस ऑफ सेमी सर्कल के लिए क्या करेंगे, पाई आर. देखो जब भी हमें सर्कल का सरकमफ्रेंस निकालते हैं तो कौन सा फॉर्मूला लगाते हैं, टू पाई आर, ये फॉर्मूला होता है हमारा। लेकिन जब हमें सेमी हाफ सर्कल का निकालना है तो सिर्फ हम पाई आर का फॉर्मूला लगाएँगे, ठीक है। Pi r plus d, d मतलब डायमीटर, ठीक है। पाई की जगह पाई, रेडियस हमने यहाँ पे फाइव फाइंड कर लिया था, डायमीटर टेन है। यहाँ पे हमारा कुछ कट रहा है, यहाँ पे हमारा कुछ भी नहीं कट रहा, तो हमने क्या यहाँ पे कर रहे हैं, ट्वेंटी टू को फाइव से मल्टीप्लाई किया, वन हंड्रेड टेन अपॉन में सेवन प्लस टेन अपॉन में वन, दोनों का एलसीएम ले लेंगे, सेवन आ जाएगा। और यहाँ पे सेवन को सेवन से डिवाइड किया वन, वन को वन हंड्रेड टेन से मल्टीप्लाई किया वन हंड्रेड टेन प्लस वन को सेवन से डिवाइड किया सेवन, सेवन को टेन से मल्टीप्लाई किया सेवेंटी, दोनों को प्लस कर दिया वन एट्टी अपॉन में सेवन, दोनों को डिवाइड कर दिया twenty five point seven one centimetre approx इसका जो है वो हमारा पैरामीटर निकला है इस फिगर का, ठीक है। ये हो गया हमारा question number seven. Question number eight देखो, find the cost of polishing a circular table top of diameter 1.6 metre if the rate of polishing is rupees fifteen per metre square. ये भी हमारे पहले वाले क्वेश्चन के जैसा ही है। इसमें हमें क्या करना है, क्वेश्चन नंबर सिक्स के जैसा है कि इसमें हमें क्या करना है कि कोस्ट निकालनी है। एक सर्कुलर टेबल टॉप है, इसके ऊपर पॉलिश करनी है, तो हमें बताना है इसका जो डायमीटर दे रखा है ना वो 1.6 मीटर दे रखा है, तो इसका मतलब हमें इसका एरिया निकालना पड़ेगा क्योंकि पॉलिशिंग अंदर होगी, इसका एरिया फाइंड करना पड़ेगा। एरिया फाइंड करने के लिए रेडियस चाहिए जो डायमीटर का हाफ होगा, और साथ में हमें इसकी कोस्ट भी फाइंड करनी है। तो डायमीटर है 1.6 मीटर, रेडियस हो गया 1.6 अपॉन में 2, यहाँ से पॉइंट हट गया, नीचे आ गई जीरो, टू से कट हो जाएगा ये हमारा, टू टेन या ट्वेंटी, टू एट या सिक्सटीन, यहाँ से जीरो हट गई, ऊपर आ गया point, zero point eight metre हमारा इसका रेडियस आ गया। अब एरिया निकालने के लिए टेबल टॉप का पाई आर स्क्वायर हो गया, ठीक है। पाई की जगह उन्होंने हमें वैल्यू रखने के लिए बोला है three point one four, radius हो गया zero point eight into zero point eight.
ठीक है, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे 0.64 हमारा इसका जो है वो रेडियस आ सॉरी रेडियस नहीं आया, इन दोनों रेडियस को मल्टीप्लाई करके 0.64 आ गया और ये हमारा पाई की वैल्यू, दोनों को मल्टीप्लाई किया 0.0096 मीटर स्क्वायर हमारा ये टेबल टॉप का जो है वो एरिया आ जाएगा। अब हमारे पास एरिया आ गया तो हम इसकी कॉस्ट निकाल सकते हैं। पर मीटर स्क्वायर है रुपीज फिफ्टीन और ये जो हमारा पूरा एरिया आया है टेबल का उसको हम इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो 30.14 अप्रॉक्स जो है वो इसकी कॉस्ट होगी पॉलिशिंग की। ठीक है, ये हो गया question number eight. Question number nine देखो, Shazri took a wire of length 44 centimeter and bent it into the shape of circle. अब जो शाजली है उसने एक वायर ली जिसकी लेंथ जो है वो 44 सेंटीमीटर है, उसको उसने बेंड करके मोड़ के एक सर्कल बना दिया। अब उस सर्कल का हमें रेडियस फाइंड करना है, साथ में हमें उसका एरिया फाइंड करना है। If the same wire is bent into the shape of square, अगर उसी वायर से वो एक स्क्वायर बना देती है तो उसकी जो लेंथ है स्क्वायर की, जो साइड है वो हमें फाइंड करनी है। And which figure enclose more area, कौन सा फिगर जो है वो ज्यादा एरिया लेगा, सर्कल ज्यादा एरिया लेगा या स्क्वायर ज्यादा एरिया लेगा। ठीक है, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें सर्कल का जो है वो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सरकमफ्रेंस निकालना पड़ेगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे इन्होंने हमें बोला है कि जो वायर है उसकी लेंथ कितनी है, 44 सेंटीमीटर। इसका मतलब ये है कि जो हमारा ये सर्कल है इसकी जो लेंथ है वो 44 सेंटीमीटर है। इसका मतलब ये कि जो सर्कल का सरकमफ्रेंस है वो 44 सेंटीमीटर है। यही चीज होती है ना सरकमफ्रेंस, जो इसकी पूरी बाउंड्री होती है। तो सरकमफ्रेंस इन्होंने हमें यहाँ पे दे रखा है 44 सेंटीमीटर। अब जो चीज दे रखी होती है उसी से हम आगे करते हैं। अब हमें यहाँ पे सरकमफ्रेंस दे रखा है, उससे हम रेडियस निकाल लेंगे। टू की जगह टू पाई आर फाइंड करना है 44, तो आर इधर आ जाएगा, ये इधर चला जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, कट जाएगा टू के टेबल से, रेडियस आ जाएगा हमारा सेवन। रेडियस जब निकल आया, अब हमें निकालना है इसका एरिया, क्योंकि उन्होंने क्या बोला था, फाइंड द रेडियस, यहाँ बोला था ना, तो रेडियस हमने फाइंड कर लिया and also find its area. अब एरिया फाइंड करने के लिए फॉर्मूला लगाएँगे पाई आर स्क्वायर, पाई की जगह पाई आर स्क्वायर है तो दो टाइम आ जाएगा, कट जाएगा, आ जाएगा 154 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया आ गया। उन्होंने बोला था कि जो साजिया है फिर उसने उसको क्या करा, उस वायर से एक स्क्वायर भी बना दिया। अब बोला था जो स्क्वायर की जो साइड है वो फाइंड करो, तो Perimeter स्क्वायर हमारा हो गया 44 सेंटीमीटर, क्योंकि वायर तो एक ही है ना 44 सेंटीमीटर की, उसी से उसने सर्कल बनाया है, उसी से उसने स्क्वायर बनाया है, तो सर्कल का सर्कमफ्रेंस हो गया 44 सेंटीमीटर और स्क्वायर का Perimeter देखे तो वो भी 44 सेंटीमीटर है, क्योंकि वायर तो एक ही है जिससे बनाया है, तो Perimeter स्क्वायर हो गया 44 सेंटीमीटर। अब हमें इसकी साइड निकालने के लिए जो Perimeter स्क्वायर का फॉर्मूला है वो ही हम लगाएँगे, फोर इंटू साइड।
फोर इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके क्या हो जाएगा इसके साथ? इसके साथ आके वो इसके साथ डिवाइड हो जाएगा। डिवाइड हो जाएगा तो फोर से ये हमारा ये कट जाएगा। तो किससे कटेगा? फोर वन जा फोर, ये हमारा कट गया। ऊपर भी फोर वन जा फोर फोर वन जा फोर, इलेवन सेंटीमीटर जो है वो इसकी साइड आ गई। जब हमारी इसकी साइड आ गई तो हम एरिया ऑफ़ स्क्वायर भी अब फाइंड कर सकते हैं। एरिया ऑफ़ स्क्वायर हम क्यों फाइंड कर रहे हैं? क्योंकि उन्होंने हमें पूछा था कि कौन सा जो शेप है वो ज़्यादा एरिया ले रहा है। इसका मतलब हमें दोनों का एरिया भी चाहिए, सर्कल का एरिया तो हमने फाइंड कर लिया है, स्क्वायर का भी फाइंड करना पड़ेगा, तभी तो पता चलेगा ना कि कौन सा जो शेप है वो ज़्यादा एरिया ले रहा है। एरिया ऑफ़ स्क्वायर हम फाइंड करेंगे, साइड इंटू साइड का फॉर्मूला होता है eleven into eleven, one twenty one centimetre. अब जो हमारा एरिया ऑफ़ सर्कल था वो वन फिफ्टी फोर सेंटीमीटर था और जो इसका एरिया है वो है one twenty one centimetre square. तो किसका ज़्यादा है? सर्कल का। The circle enclosed more area than square. Question number ten है, from a circular card sheet of radius 14 centimetre to circle of radius 3.5 centimetre and the rectangle of length is 3 centimetre and the breadth is 1 centimetre are removed. अब देखो इसके अंदर ये एक सर्कल है, इस सर्कल के अंदर हमें दो सर्कल और दे रखी है, एक रेक्टेंगल दे रखा है। तो ये जो पूरा सर्कल है इसका जो रेडियस है वो है 14 सेंटीमीटर और जो छोटे वाले दो सर्कल है इनका रेडियस है 3.5 सेंटीमीटर और जो हमें रेक्टेंगल दे रखा है इसकी लेंथ थ्री दे रखी है और ब्रेथ इसकी वन दे रखी है। ठीक है, हमें फाइंड क्या करना है, इन तीनों को निकाल कर बाकी जो ये हमारा शीट है इसका एरिया फाइंड करना है। <coughs> सॉरी, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इन सबके एरिया भी फाइंड करने पड़ेंगे। फिर उसमें से हम इस पूरे एरिया जो हमने फाइंड किया होगा उसको माइनस कर देंगे तो रिमेनिंग हमारा आ जाएगा। तो एरिया ऑफ़ रिमेनिंग शीट निकालने के लिए area of circular sheet minus करेंगे area of two circular plus area of rectangle. Area of circular sheet का फॉर्मूला है pi r square minus two circle जो है हमारे उसका फॉर्मूला भी है हमारा पाई आर स्क्वायर. लेकिन यहाँ पे टू क्यों लगा दिया हमने, क्योंकि दो सर्कल है, ठीक है, इसलिए हमने यहाँ पे टू लगा दिया। एरिया ऑफ़ सर्कल का फॉर्मूला निकालने के लिए हमारा फॉर्मूला पाई आर स्क्वायर ही होता है। हमने टू इसलिए लगाया क्योंकि दो सर्कल है इसलिए टू लगा दिया। प्लस रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है एरिया निकालने का लेंथ इनटू ब्रेथ। पाई की जगह twenty two upon seven, radius है fourteen, fourteen into fourteen, two की जगह टू, पाई की जगह पाई, रेडियस है हमारा यहाँ पे three point five, three point five two time क्योंकि स्क्वायर है, लेंथ है हमारी थ्री, ब्रेथ है हमारी वन। जो कट सकता है उसको काट दो, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, यहाँ पे और कुछ नहीं कट रहा, बाकी को मल्टीप्लाई कर दो। यहाँ पे देख लो कुछ कट रहा है हमारा, ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएँगे। यहाँ से हमारा डेसिमल हटेगा और नीचे हमारा टेन आ जाएगा, जैसे कि हमने यहाँ पे किया। फाइव के टेबल से हमारा कट हो जाएगा, ये हमारा जो है वो कट हो जाएगा यहाँ पे ये हमारा अच्छा ये इधर से कट हो जाएगा, ये सेवन वन जा सेवन सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, ये हमारा हो जाएगा फाइव टू जा टेन और फाइव सेवन जा थर्टी फाइव हो जाएगा यहाँ पर। और साथ में फिर हमारा टू से कट हो जाएगा, टू वन जा टू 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 जा फोर, टू टू जा फोर, फिर ये जो हमारा टू है इससे हमारा ये ट्वेंटी टू कट हो जाएगा, ठीक है। जो भी बच जाएगा उन सबको आपने यहाँ पे ये बचेगा सेवन प्लस थ्री, तो सेवन प्लस थ्री एटी हो जाएगा। One six one minus eighty, यहाँ पे माइनस का साइन है ना पहले से, तो इसको हम जब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो प्लस माइनस माइनस एटी आ जाएगा, तो दोनों को माइनस करेंगे हम तो क्या आएगा हमारा फाइव थर्टी सिक्स सेंटीमीटर जो है वो हमारी रिमेनिंग शीट का जो है वो एरिया आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो कटिंग हो रही है वो हमारी सेवन से हुई है एक बार, फिर हमारी वो हुई है फाइव से भी हुई है और एक बार टू से भी हुई है। ये हो गया हमारा question number ten. Question number eleven देखो, a a circle of radius 2 centimeter is cut out from the square piece of an aluminium sheet of the side 6 centimeter. What is the area of the left over aluminium sheet? पहले वाले क्वेश्चन के जैसा ही है, ये स्क्वायर एल्यूमिनियम शीट दे रखी है, इसके अंदर एक सर्कल दे रखा है जिसका हमें रेडियस टू सेंटीमीटर दे रखा है, और इस शीट की जो जो हमारी स्क्वायर शीट है ना, इसकी जो लेंथ हमें दे रखी है वो सिक्स सेंटीमीटर दे रखी है। इस सर्कल को हटाने के बाद ये जो बाहर का एरिया है ना, ये हमें फाइंड करना है। तो हमें इसके लिए इस स्क्वायर का भी एरिया फाइंड करना पड़ेगा, इस सर्कल का भी एरिया, और दोनों को माइनस कर देंगे। एरिया ऑफ रिमेनिंग शीट निकालने के लिए एरिया ऑफ स्क्वायर शीट और एरिया ऑफ सर्कल, ठीक है। तो एरिया ऑफ स्क्वायर शीट का फॉर्मूला है साइड इंटू साइड, और एरिया ऑफ सर्कल का फॉर्मूला है पाई आर स्क्वायर. साइड क्या है six, six into six thirty six. Pi की वैल्यू हमें यहाँ पे क्वेश्चन में थ्री पॉइंट वन फोर रखने के लिए बोली गई है। आर है हमारा टू इंटू टू, यानी कि दो सेंटीमीटर जो हमारा रेडियस है, तो टू इंटू टू, तीनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, आ गया thirty six minus twelve point five six, दोनों को माइनस कर दिया, twenty three point four four centimetre जो है वो रिमेनिंग शीट का जो है वो एरिया है हमारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखो, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है the circumference of a circle is three thirty one point four centimetre, find the radius and the area of the circle. Circumference दे रखा है, रेडियस और एरिया निकालना है। सर्कमफ्रेंस दे रखा तो उसी का फॉर्मूला लगा के हम रेडियस निकाल लेंगे, टू पाई आर. सर्कमफ्रेंस हमारा ये दे रखा है, टू की जगह टू, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर रखने के लिए बोली गई है। आर हमें फाइंड करना है, आर हमारा इधर आ जाएगा, ये सब हमारा इधर जाके रेसिप्रोकल हो जाएगा, ये हमारा ऊपर इधर आके नीचे आ जाएगा इसके साथ। तो यहाँ से ये जो है हमारा three thirty one point point four और ये हमारा है थ्री पॉइंट वन फोर। देखो यहाँ से हमारी पॉइंट हटेगा तो एक जीरो जो है हमारी नीचे आ जाएगी, और यहाँ से हटेगा तो दो डिजिट है तो ऊपर दो जीरो आ जाएँगे, ठीक है। जीरो से जीरो हमारी यहाँ पे जो है वो कट हो जाएगी। अब देख लो टू वन जा टू, टू फाइव जा टेन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये भी हमारा क्या बन गया थ्री हंड्रेड फोर्टीन और ये भी थ्री हंड्रेड फोर्टीन, ये तो हमारा इससे ही कट जाएगा।
बचेगा क्या हमारा? हमारा बचेगा सिर्फ ये फाइव, तो आ गया हमारा फाइव सेंटीमीटर। रेडियस हमारा फाइव सेंटीमीटर आ गया। एरिया आ जाएगा हमारा पाई आर स्क्वायर हो गया, पाई की वैल्यू ये हो गई, रेडियस हमारा फाइव निकला तो five into five twenty five हो गया। दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, seventy eight point five centimetre square जो है वो क्या आ गया हमारा, इसका एरिया निकल आया। ठीक है, थर्टीन क्वेश्चन देखो, a circular flower bed is surrounded by a path four metre wide. The diameter of the flower bed is sixty six metre. What is the area of this path? एक सर्कुलर फ्लावर बेड है, ये देखो ये सर्कुलर फ्लावर बेड है, is surrounded a path. ये सर्कुलर, अ, जो हमारा फ्लावर बेड है वो एक पूरे चारों तरफ उसके एक रास्ता है जिसकी जो चौड़ाई है वो फोर मीटर है। <clears throat> The diameter of the flower bed, अब इस जो फ्लावर बेड है ना इसका पूरे का जो डायमीटर है वो सिक्सटी सिक्स मीटर है। What is the area of this path? इस ये जो एरिया है ना पाथ का, ये हमें फाइंड करना है। वही बात है, दोनों के एरिया फाइंड करने पड़ेंगे और माइनस करना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन उसके लिए पहले हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें डायमीटर दे रखा है, हमें यहाँ पे रेडियस भी निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले देख लो diameter of the smaller circle, जो छोटा वाला स्मॉलर सर्कल है उसका डायमीटर निकालने के लिए टू से डिवाइड कर देंगे, थर्टी थ्री आ गया इसका डायमीटर। अभी जो बड़े वाला सर्कल है इसका देख लो, यहाँ पे जो थर्टी थ्री आया, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक जो थर्टी थ्री आया है उसमें ये फोर प्लस कर दो, क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक होगा ना इसका रेडियस, तो थर्टी थ्री में फोर प्लस कर देंगे थर्टी सेवन, यानी कि अंदर वाले का थर्टी थ्री रेडियस है और बाहर वाले सर्कल का हमारा है यहाँ से लेके यहाँ तक थर्टी सेवन। दोनों का रेडियस आ गया। अब हम दोनों का एरिया फाइंड कर लेंगे, पाई आर स्क्वायर दोनों के लिए लिख देंगे, माइनस हो जाएँगे तो पाई दोनों में से कॉमन आ जाएगा, एक है हमारा कैपिटल आर, एक है small R, R square R square. Pi की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर रखने के लिए बोली गई क्वेश्चन में, आर है thirty seven point two capital वाला और जो स्मॉल वाला है thirty two, thirty three square, दोनों में थ्री, थर्टी सेवन स्क्वायर हो गया, थर्टी थ्री स्क्वायर हो गया, क्योंकि ये स्क्वायर है ऊपर। दोनों को इसको टू टाइम मल्टीप्लाई किया ये आ गया, इसको टू टाइम मल्टीप्लाई किया ये आ गया, दोनों को माइनस किया टू एट्टी आ गया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो हमारा एरिया जो है वो पाथ का निकल आएगा। ठीक है, ये हो गया question number thirteen. Question number fourteen देखो, a circular flower garden has an area of three hundred fourteen metre square. A sprinkler at the centre of the garden can cover an area that has a radius of twelve metre. Will the sprinkler water the enter, uh, entire garden? Take pi three one point four, three point one four. <clears throat> देखो अब इसको समझो, एक क्या है फ्लावर गार्डन है, सर्कुलर फ्लावर गार्डन है, उसके, उसका जो हमें एरिया दे रखा है कि थ्री पॉइंट वन मीटर square जो है उसका एरिया, उसके अंदर ना एक स्प्रिंकलर है। स्प्रिंकलर आपने देखा होगा गार्डन के अंदर बिल्कुल, अ, सेंटर में ना एक फुव्वारा टाइप होता है जो पूरे गार्डन के अंदर पानी स्प्रिंकल करता है, वो चारों तरफ ना अपने आप घूमता है। फाउंटेन की बात नहीं कर रही मैं यहाँ पे, स्प्रिंकलर होता है एक।
जो बहुत ही छोटा सा, इतना सा जो है वो इत, इतना होता होगा और उसमें से पानी निकलता है। पानी जो निकलता है ना वो ऐसे चारों तरफ वो घूमता है ताकि पूरे गार्डन में जो है वो पानी जा सके। तो वहाँ यहाँ पे वही स्प्रिंकलर की बात हो रही है कि वो सेंटर में लगा हुआ है और वो कितना क-, ये जो कवर कर रहा है, कवर एंड एरिया, वो इतना एरिया कवर कर रहा है जितना कि रेडियस बारह, ट्वेल्व मीटर तक का जो है वो एरिया कवर कर रहा है पानी फेंकने में। तो will the sprinkler water entire garden, अब जो स्प्रिंकलर, अ, जो है क्या वो पूरे गार्डन के अंदर पानी दे सकता है? अगर वो 12 मीटर का एरिया रेडियस का कवर कर रहा है तो क्या पूरे गार्डन में पानी दे सकता है वो? तो वही हमें बताना है। तो एरिया वाटर बाय स्प्रिंकलर, तो जितना, अ, जो स्प्रिंकलर पानी दे रहा है जितने एरिया में, उतने का हम एरिया निकाल लेंगे, क्योंकि वो 12 मीटर रेडियस तक पानी दे रहा है तो हम उसका एरिया निकाल लेंगे कहाँ तक जो है वो पानी दे रहा है। तो area water by sprinkler pi R square 3.14 हमें यहाँ पे लेना है, आर हमें यहाँ पे दे रखा है twelve into twelve one forty four, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, four, four hundred fifty two point one six metre square, ठीक है, इतना है। और उन्होंने पूरे गार्डन का कितना एरिया बताया था, three point one, अ, थ्री हंड्रेड फोर्टीन, यानी कि 314 उन्होंने पूरे गार्डन का एरिया बताया था। लेकिन ये स्प्रिंकलर कहाँ तक जा रहा है, ये तो 452.16 मीटर स्क्वायर तक जा रहा है, तो उससे भी ज्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे area of the circular flower garden ये है, तो since the area of circular flower garden is less than the area covered by the sprinkler, therefore sprinkler can water the entire garden, ठीक है। समझ में आया कि since the area of circular flower garden is, जो area of circular flower garden का जो हमें 314 दे रखा है वो इसके एरिया से कम है, है ना, ये एरिया कम है इससे, तो इसका मतलब वो पूरे के पूरे गार्डन में पानी दे सकता है स्प्रिंकलर, ठीक है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 15 है, find the circumference of inner and the outer circle show in the adjoining figure. हमें अंदर वाले, अ, सर्कल का भी एरिया निकालना है और बाहर वाले का भी एरिया निकालना है। तो यहाँ पर हमें जो है ना इस फिगर के अंदर ये वाला जो रेडियस हमें, ये जो हमें दे रखा है एरिया, ये हमें दे रखा है 10, ये हमारा रेडियस नहीं है, ठीक है। रेडियस तो देखो ये है हमारा, अगर आप इसको देखो ना यहाँ से लेके यहाँ तक ये हमारे अंदर वाले, अ, सर्कल का एरिया है। ये देखो यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक ये अंदर वाला है और यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक ये बाहर वाले सर्कल का एरिया है। तो हमारे पास जो है बाहर वाले सर्कल का एरिया हमें दे रखा है 19, अंदर वाले का जो होगा वो हमें क्या करना है, बाहर की जो ये दे रखी है ना ये, ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये 10 दे रखा है, यानी कि हमें 19 में से 10 माइनस करेंगे तो हमारा अंदर वाला सर्कल का एरिया आ जाएगा, यानी कि ये 9 होगा, ये 10 होगा और दोनों को मिला के 19 होगा, ठीक है। तो radius of the outer circle है 19 मीटर और इनर सर्कल है 19 माइनस 10, नाइन, 9 मीटर। अब सर्कमफ्रेंस ऑफ आउटर सर्कल निकालने के लिए टू पाई are, to की जगह टू, पाई की जगह पार, are, uh, two, three point one four और आर की जगह आर, तीनों को मल्टीप्लाई कर दो, आउटर सर्कल का एरिया एरिया निकल आएगा, ऐसे इनर का निकल आएगा टू पाई are to की जगह टू पाई की जगह पार आर की जगह आर, तीनों को मल्टीप्लाई कर दो तो हमारा इनर सर्कल का एरिया निकल आएगा। बहुत ही सिंपल था ये, ठीक है। अब हम देखते हैं question number sixteen. Question number sixteen में बोला गया है how many times a wheel of radius 28 centimetre must rotate to go 352 metre. अब ये देखो यहाँ पे इन्होंने बोला गया है कि एक जो पहिया है, एक जो व्हील है जिसका रेडियस हमें 28 सेंटीमीटर दे रखा है, वो कितनी बार घूमेगा कि वो इतना जो है अपना 352 मीटर जो है वो आ, कितनी बार रोटेट होगा, मस्ट रोटेट टू गो, कि इसका इतना जो रास्ता है वो कवर हो जाए। 352 मीटर कवर करने के लिए इस पहिए को जिसका रेडियस 28 सेंटीमीटर है, कितनी बार वो घूमेगा पहिया, कितनी बार वो रोटेट होगा व्हील, है ना, ये हमें निकालना है। Let the wheel rotate n time to go, हमें नहीं पता वो कितनी बार रोटेट होगा, इसलिए हमने उसको एन मान लिया। Let the wheel rotate n time to go 352 metre. तो रेडियस हमें दे रखा है 28, डिस्टेंस कवर करने के लिए तो 352 मीटर मीटर जो डिस्टेंस कवर है वो ये है हमारा, है ना, इतना डिस्टेंस अगर उसने कवर किया तो कितनी बार घूमा। तो ये हमारा दे रखा है मीटर में, रेडियस दे रखा है सेंटीमीटर में, तो पहले हम इसको भी सेंटीमीटर में चेंज कर लेंगे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके, तो ये हमारा सेंटीमीटर में चेंज हो गया। अब डिस्टेंस कवर्ड हमारा ये आ गया सेंटीमीटर में, एन टाइम वो घूमा और साथ में हमें उस व्हील का सरकमफ्रेंस भी निकालना पड़ेगा। तो ये हमने लिख दिया एन की जगह एन, टू की जगह टू, पाई की जगह पाई, आर हमारा ट्वेंटी एट था। यहाँ पर हमारी अब कटिंग होगी, कटिंग हमारी यहाँ पे होगी टू से सारी, टू से भी हो जाएगी और सेवन से भी होगी, सेवन वन जा सेवन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, उसके बाद टू से होगी। सब कट करने के बाद आएगा हमारा टू हंड्रेड, यानी कि वो जो व्हील है, यानी कि जो हमारा एन आया है, व्हील जो है हाँ हमारा वो 200 बार 200 टाइम्स रोटेट होगा, तब जाके वो जो है इतना डिस्टेंस कवर करेगा। ठीक है, यहाँ पे हमने एन फाइंड करना था इसलिए यहाँ लिख दिया, बाकी सब हमारा इधर चला गया और सब रेसिप्रोकल हो गया। 28, 2, 28 और 22 और 28 सब नीचे आ गया, सेवन हमारा ऊपर आ गया। उसके बाद हमने इसको टू से कट कर दिया और सेवन से। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। अब देखते हैं हम इसका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, जो कि इसका हमारा ये लास्ट क्वेश्चन है। The minute hand of a circular clock is 15 centimetre long. एक जो मिनट हैंड, जो एक घड़ी होती है ना सर्कुलर क्लॉक, उसके अंदर एक मिनट हैंड होता है, वो कितनी है, 15 सेंटीमीटर लॉन्ग है। How far does the tip of the minute hand move in one hour. अब हमें बताना है कि एक घंटे के अंदर how far does the tip of the minute hand move in one hour.
कि एक घंटे के अंदर वो कितना जो है वो मूव करेगी। हमें इसमें ये बताया, मतलब इसके अंदर ना हमें एक डिस्टेंस कवर करना है एक तरह से। जो घड़ी है ना उसकी जो मिनट हैंड है उसकी हमें लेंथ दे रखी है कि वो 15 सेंटीमीटर लॉन्ग है वो जो उसकी मिनट है, लेकिन वो एक घंटे के अंदर कितनी बार जो है वो घूमेगी, ठीक है, कितना, सॉरी घूमेगी नहीं, कितना डिस्टेंस कवर करेगी, कितना जो है वो डिस्टेंस कवर करेगी, कितना वो मूव करेगी, ये बताना है। तो distance cover by the tip of minute hand in one hour, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें उस जो सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल निकालना पड़ेगा, यानी कि घड़ी का जो है हमें सर्कमफ्रेंस निकालना है। टू पाई आर आ गया, टू हमारा ये है, पाई हमें यहाँ पे दे रखा थ्री पॉइंट वन फोर और रेडियस इन्होंने हमें दे रखा फिफ्टीन सेंटीमीटर, यानी कि जितनी घड़ी मिनट हैंड जो है, जितनी उस सुई की लेंथ है वही हमारा रेडियस है। देखो इस तरीके से हमारा जो है एक घड़ी है, अब घड़ी के अंदर जो सुई की लेंथ हमें दे रखी है वो हमें दे रखी है फिफ्टीन, तो यही इसका रेडियस है। बताना है कि ये जो मिनट हैंड है वो एक घंटे में जो है वो कितना जो है वो घूमेगी, ठीक है, कितना डिस्टेंस कवर करेगी। तो ये हमने लिख दिया। तो इन दो हमने क्या करा, इसमें टू को और फिफ्टीन को मल्टीप्लाई कर दिया, फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, तो ninety ninety four point two centimetre जो है वो एक घंटे के अंदर वो जो ये जो निडल है, ये जो मिनट हैंड है वो 94.2 सेंटीमीटर जो एक घंटे के अंदर मूव करेगी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 17। यहाँ पे हमारी एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.